सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं हूं रजा और आप देख रहे हैं razagraphy. कम वक्त में आपको वो खबर दिखाऊंगा और वो सबूत दिखाऊंगा जिससे आपको पता चलेगा कि हमास को जितना कमजोर israel दिखाना चाह रहा है असल में कमजोर नहीं है। हालांकि उसके पास ना हथियार हैं, ना इतने एडवांस हथियार हैं, लेकिन कुछ चीजें अब सामने आ गई हैं तो आपको दिखाना जरूरी है। जहां पर शक्तिशाली इंसान जिसके पास दुनिया के सबसे आधुनिक हथियार मौजूद हैं, जिसका नाम israel है, वो एक छोटे से ग्रुप से जीतने में कामयाब नहीं रहा है। और आपको बता दूं कि हमास के लीडर ने इतना कुछ होने के बाद, इतने नुकसान होने के बाद भी ये कहा है कि ये हमारी आज़ादी की जंग है और जब तक हम इसे जीत नहीं लेंगे हम शांत नहीं बैठेंगे। अब बात अलग है कि सीज फायर की भी बातें आ रही हैं कि जंग को रोका जाएगा और रोकने के लिए तैयार भी, लेकिन ना आप हमास पे भरोसा करें ना आप israel पे भरोसा करें। नेगेटिव वे में ना लीजिएगा इस बात को। इसलिए कह रहा हूं कि सीज फायर के मैटर पे जब israel खुलकर बयान दे रहा था, यानी netanyahu कह रहे थे कि हम बमबारी रोकना चाहते हैं, उस वक्त लगातार बमबारी हो रही थी और एक सेकंड के लिए भी बमबारी नहीं रुकी। हमास ने लगातार कई घंटे तक, यानी 8-9 घंटे तक कोई भी बमबारी नहीं करी थी। इसके बावजूद israel लगातार बमबारी करता जा रहा था। दोस्तों, इसके बाद जब कई घंटे तक israel ने लगातार बमबारी gaza पट्टी पर करी, हर जगह पर करी, आम लोगों के घर पे करी, तो फिर हमास का फिर से माथा ठनक गया। फिर दोपहर से लेकर शाम तक जगह जगह रुक रुक कर हमास ने तबाही मचाई। कई सारे ग्रुप हैं वो मिलकर एक हो गए हैं और उनके हमले की क्षमता बढ़ गई है। दोस्तों, अब तस्वीर आपको दिखा देता हूं, प्रूफ। दोस्तों, पहला हमला मैं आपको पहले बता चुका था, जिसकी तस्वीर आपको दिखाई दी, मैंने कहा था वीडियो आएगा तो दिखाऊंगा। अब इन्होंने बहुत बड़ी बात बताई है, वीडियो जारी किया है और बताया है। नई बात यह पता चली है कि इन्होंने जो मिलिट्री की जो बस उड़ाई थी वो बस गाइडेड मिसाइल से उड़ाई थी। इसका मतलब यह है कि हमास के पास गाइडेड मिसाइल आ चुकी है। हमास के पास गाइडेड मिसाइल अब आ चुकी है। ये एक बड़ी अहम जानकारी है, याद रखिएगा। दोस्तों, आपने तस्वीर में देखा, बड़े तरीके से सटीक निशाना लगा के israel की मिलिट्री बस को उड़ाया गया। अब एक वीडियो दिखाऊंगा अश्कलान की। जो अश्कलान है वो israel का एक शहर है, बड़ा शहर है, घना शहर है, महंगा शहर है। यहाँ पर बड़े ही खतरनाक लेवल की मिसाइल, लॉन्ग रेंज मिसाइल, जो खुद israel ने एक्सेप्ट किया है कि अब लॉन्ग रेंज मिसाइल हमास इस्तेमाल कर रहा है, वो लॉन्ग रेंज की मिसाइल सीधा एश्केलॉन के एक बड़े से हवेली नुमा मकान पर जाकर बिल्डिंग पर अटैक करती है और आसपास कितनी तबाही मचाती है, तस्वीरों में आप अपनी आंखों से देखिए। जी हाँ दोस्तों, ये तस्वीर जो आप देख रहे हैं ये एश्केलॉन की है। आसपास की गाड़ियों के धज्जियां उड़ गई हैं, बिल्डिंगों के हालात बदल गए हैं। इससे ये साबित होता है कि जो हमास के पास मिसाइलें हैं वो भी अब कम ताकतवर नहीं रही हैं। अब इसमें दो बातें हैं, या तो हमास के पास ये मिसाइलें एडवांस लेवल की आई हैं जस्ट अभी, क्योंकि कई दिन से ऐसी मिसाइलों का इस्तेमाल हमास नहीं कर रहा था। अब एश्केलॉन में ऐसी भारी तबाही के बाद जाहिर सी बात है israel की बड़ी बेइज्जती है। दोस्तों अब एक और तस्वीर देखिए, ये भी एश्केलॉन की है, यानी इसलिए दिखा रहा हूं क्योंकि आपकी आंखें खुल जाएं। ठीक है, हमास का नुकसान हो रहा है, gaza का नुकसान हो रहा है, फिलिस्तीनी मारे जा रहे हैं, लेकिन कम से कम वो भी तो आपको पता चलना चाहिए कि उधर क्या नुकसान हो रहा है। भले ही दुनिया ने इनकी मौतों को सस्ता कर दिया है, महंगी जानें इजरायलियों की है, तो अगर 10 फिलिस्तीनी पर एक इजरायली मरता है तो ये बराबर की टक्कर कही जाती है। एश्केलॉन में एक और मिसाइल ओपन फील्ड में गिरा, जिसके बाद से ये बात क्लियर होती है कि हाँ, कई बार इनके आयरन डोम भी पूरी तरह से फेल हो रहे हैं। दोस्तों अब मैं आपको बीरशेवा एक जगह है israel का, वो भी दिखाना चाहता हूं। उसमें भी भारी तबाही मचाई गई है। खतरनाक मिसाइल का इस्तेमाल करते हुए हमास ने अटैक किया, इनका आयरन डोम फेल हुआ और तबाही आपकी आंखों के सामने। इससे एक बार फिर साबित होता है कि israel को जितना मजबूत सारी दुनिया में दिखाया जा रहा है वो इतना मजबूत नहीं रहा है। दोस्तों हमास से ही लड़ते लड़ते बौखला गया है, तो सोचिए अगर किसी और मुल्क से israel की लड़ाई हो जाए तो यकीनन कोई भी मुल्क इसको कड़ी टक्कर दे सकता है। लेकिन जितनी कड़ी टक्कर ये फिलिस्तीनी दे रहे हैं उतनी कड़ी टक्कर शायद कोई न दे पाए। दोस्तों ये सारी फुटेज आप तक पहुंचाना ज़रूरी था, हो सकता है कि कुछ समझ रहे हो, बोलना नहीं चाहता मैं, तो वीडियो को डाउनलोड कर लीजिएगा। इससे पहले वीडियो यहाँ से, हाँ, तो डाउनलोड कर लीजिएगा, शेयर कर लीजिएगा। दोस्तों चैनल के साथ जुड़े रहिएगा, रात हो या दिन हो, आप सो जाते हैं लेकिन ये आपका भाई नहीं सोता। रात भर कोई भी अपडेट आती है हम अपडेट उसी वक्त कर देते हैं, हम इंतज़ार नहीं करते हैं कि आप जाग रहे होंगे या सो रहे होंगे। इसलिए अगर आप सो भी जाएं तो सुबह उठने के बाद चैनल पर जाकर, वीडियो पर जाके सारी वीडियोस को चेक करें कि पिछले क्या क्या अपडेट आए हैं। इससे आपका ही फ़ायदा है, क्योंकि एक भी अगर वीडियो मिस करेंगे तो बहुत सारी चीज़ें आपके सर के ऊपर से निकल जाएंगी। मैं हूं रज़ा, आप देख रहे थे razagraphy. जय हिंद।